निव्ज बुंदिल खंड में आपका स्वागत है मैं हूँ अमिस सोनी जहासी के मादव स्मिर्थी संग कारेले में आज एक सुक सभा का आउजन किया गया जिसमें बरिष्ट पिर्चारक राम लखन जी को सरध्धानजली दी गई जिसमें जहासी के माहनगर के स्वयम सेवक उपस्चित रहे और नमाखों से उनके जीवन पर प्रकास डाला जिसमें जहासी के संग कारेले में भी नमाखों से उनको सरध्धानजली दी गई और उनके जीवन पर प्रकास बिठाला गया आज अपने वरिष्ठ परचारक स्रधे राम लखन सिंग जी जो यहाँ पर विभाग परचारक रहे और बुंदे लखंड में बांदा जिले में भी जिला परचारक रहे हैं और एक और वरिष्ठ कारकरता अपने यहाँ संकर रामचंद्र भावे उनका भी दस तारीक को निधन हो गया था स्रिमान लाम लखन जी का भी 21 तारीक को लखनों में निधन हुआ और और कारकरता अपने सत्य प्रकास जी थे वरिष्ठ कारकरता थे उनका भी अभी निधन हुआ ऐसे कारकरताओं को सरद्धानजली अर्पित करने के लिए संग परिवार समाज के बंदो सब एकत्र हुए हैं उनको अपने उनके जीवन के जो मारदरसन था उस सब का यहां पर और संकल्प एक बार लेंगे कि हम उनके प्रद्धिशिन्नों पर चलें और उनको पुस्पानजली सरद्धानजली का यह कारकरम रहेगा जहासी के संकारले में स्रध्धांजली दी जा रही है एक बरिष्ट प्रचारक थे उनका देहान दो गया उसके बाद जहासी के संकारले से उनको स्रध्धांजली दी जा रही है बादचीत के लिए हमारे साथ जैपाल जी मौजूद है जो की प्रचार भाग देखते हैं प्रीमान राम लकन जी हमारे संग के बहुत बरिश्ट पिचारक थे कुछ समय वो अस्पताल में भरती रहे लकनों में भरती रहते रहते आस्वस्थ होने के कारण उनको बर्ती कराए गया कुछ दिन उपचार के उपरांत उनका आकासमे एक निदन हो गया इस पस्चात हम लो लोगों ने हा एक संधान जली रखी है इसमें हमारे संग के साय परांत कारव स्रीमान अनल ड़ी और संग के बरिश्ट कड़िया हुए हैं और जो उस्रीमान राम लकन जी गे तो यह नहीं के बरिश्ट करचारक होने पाल जी जो लोटर बताया कि राम लखन जी जो सके के वरिष्ट प्रचारक थे जिनका डिधन होने के बाद जहासी के आला इनके जो प्रचारक थे वो आव उनको सरदान जली दे रहे हैं कैमला परसें जितिन रहरवार के साथ अमिस सोनी न्युवी सुन दिलकट जहासी